क्या होगा अगर आप समुद्र के बीच में एक किलर Shark के बीच फंस जाओ? कहानी की शुरुआत इस लड़की से शुरू होती है जो सर्फिंग कर रही होती है। तभी एक Shark इसके सर्फिंग बोर्ड पर टक्कर मारता है। ये नीचे गिर जाती है और सर्फिंग बोर्ड इससे काफ़ी दूर चला जाता है। ये बोर्ड लेने के लिए जा रही होती है, तभी Shark इस पे अटैक कर देता है। ये अपनी जान बचाने के लिए मरी हुई वेल पे चढ़ जाती है। बहुत जख्मी हो जाती है और दर्द से तड़पने लगती है। इसको लोग दिखाई देते हैं जिससे ये हेल्प मांगती है। काफ़ी दूर होने की वजह से लोग इसको देख नहीं पाते और चले जाते हैं। तभी वहाँ इसको एक रेड बॉय दिखता है। ये उसके पास जाने के लिए पहले एक चट्टान पे जाती है। Shark इसके आसपास घूम रहा होता है, तभी ये जेली फ़िश की मदद से बोई तक जा पहुँचती है और इस पे चढ़ जाती है। Shark इसको जोरदार टक्कर मारने लगता है, Shark को मारने का आइडिया बनाती है और चेन को पकड़े हुए नीचे जाने लगती है। Shark तेज़ी से इसके पीछे जाने लगता है तो ये नीचे जाते ही चेन को छोड़ देती है, जिससे वहाँ पड़ा हुआ आयरन रॉड Shark के मुँह में चला जाता है और Shark मारा जाता है।